श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, एक समय राजा जनक अपने महल में विराजे हुए थे कि उसी समय काल उनके पास में पहुँच गए और अनुरोध करने लगे कि हे ज्ञानियों में शिरोमणि महाराज मिथिला नरेश, अब आपका मृत्युलोक त्याग करने का समय आ गया है। मेरा आपसे अनुरोध है कि अब अपने इस मृत्युलोक के शरीर का त्याग करके और मेरे साथ में आप धर्मराज की नगरी संयमनीपुरी में चलने का कष्ट करें। तब राजा जनक, जिनका नाम शीलध्वज अथवा शीलनिधि भी था, काल के अनुरोध को स्वीकार करते हुए अपने पुत्र लक्ष्मी निधि को राज तिलक कर फिर काल के साथ संयमनीपुरी के लिए इन्होंने प्रस्थान किया। तब काल ने मिथिलापति को एक नरक के पास में ले गए और वहाँ अनुरोध किया कि महाराज, आप यहाँ पर कुछ देर खड़े रहें। राजा जनक काल का अनुरोध स्वीकार करके वहाँ पर खड़े हो गए। लेकिन ये क्या, वहाँ एक घटना घट गई कि राजा जनक जब उस नरक के पास में पहुँचे थे, तब उस नरक में से उन नारकीय जीवों के बड़े पीड़ामयी शब्द सुनाई दे रहे थे। लेकिन राजा जनक के पहुँचने के बाद उनके वह पीड़ामयी शब्द आना बंद हो गया और उन सब का एक ही स्वर से आवाज़ वहाँ पर राजा जनक को सुनाई दी, हे महानुभाव, आप यहाँ ऐसे ही खड़े रहें, यह हमारा आपसे अनुरोध है, क्योंकि आप कोई महान पुण्यात्मा हैं। आपके यहाँ पधारने मात्र से हमारी सारी पीड़ाएँ जाती रही हैं। ये ऐसी घटना वहाँ घटित हुई।
एक और दूसरी घटना भी घटी वहाँ पर कि उन नारकीय जीवों का कष्ट तो कम हुआ, लेकिन राजा जनक के शरीर में असीम वेदना प्रारंभ हो गई। उन्हें ऐसा लगने लगा जैसे कोई उन्हें ज़ोर ज़ोर से मार रहा हो। तब उन्होंने काल से पूछा कि मुझे ऐसी यह असीम वेदना क्यों हो रही है? मुझे ऐसा क्यों अनुभव हो रहा है कि कोई मुझे मार रहा है? तब काल ने कहा कि प्रभु, जब आप धर्म सभा में पधारेंगे, तब आपके इस प्रश्न का उत्तर चित्रगुप्त जी महाराज देंगे। कुछ देर के पश्चात राजा जनक काल के साथ धर्म सभा में पहुँचे। वहाँ पर समस्त पुण्यात्माओं के साथ में महाराज धर्मराज अपने दिव्य सिंहासन के ऊपर विराजे। उनके सामने चित्रगुप्त जाकर के और बैठ गए। फिर राजा जनक ने चित्रगुप्त से पूछा कि मुझे बताइए कि मुझे नरक के पास में क्यों रुकना पड़ा और जब मैं वहाँ पर रुका तो मेरे शरीर में पीड़ा क्यों हुई? मुझे ऐसा क्यों अनुभव हुआ कि कोई मुझे मार रहा है? तब चित्रगुप्त ने कहा कि राजन सुनिए, एक बार आप कहीं जा रहे थे तो रास्ते में एक किसान का खेत मिला जिसमें एक भूखी गाय चर रही थी। आपने विचार नहीं किया और एक ढेला उठा करके उस गाय को मारा। ढेले की चोट खा करके गाय खेत से बाहर निकल गई। वहाँ आपको दो दोष लगे। एक तो आपने भोजन करती हुई गाय को खेत से बाहर निकाल दिया और दूसरा उसे आपने ढेले से चोट पहुंचाई। तो प्रथम दोष जो आपने भोजन करती हुई गाय को खेत से बाहर निकाला, इस कारण आपको नरक के पास में रुकना पड़ा। और दूसरा दोष जो आपने ढेले के द्वारा उस गाय को चोट पहुंचाई तो इस कारण आपको जब आप नरक के पास में रुके तो आपको ऐसा लगा कि जैसे कोई मुझे मार रहा है। तो बंधुओं, राजा जनक को भी कुछ देर के लिए नरक की यात्रा करना पड़ी थी। बंधुओं, आज की यह जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।